प्रूटर नॉलेज में आपका खुशामदीत, खेर मगदम, सागतम, वैलकम आज हम फिर आजिर हुआ है एक नई वीडियो के साथ आज हम आपको बताने वाले हैं एसी करेंट के बारे में अल्टरनेटिव करेंट अल्टरनेटिव करेंट किसे कहते हैं और अल्टरनेटिव करेंट का क्या काम होता है वीडियो में अन तक बने रहेगा ताकि आपको वीडियो में पूरी बातें समझ में आए तो चलिया हम शुरू करते हैं AC करंट या वोल्टेज वो करंट है जो अपनी दिशा या आकार बदलती रहे, alternative करंट या वोल्टेज कहलाता है. AC करंट इस परकार साइकल बनाते रहे, जो हर करंट में दो आधे साइकल माने जाते हैं. एक्जाम्पल के तौर पर पलस वी ई दिशा में और माइनस वी ई दिशा में. AC का इस्तेमाल आजकल हर घर, फैक्टरिया, इत्यादी जगह पर किया जाता है. AC में 33,000 वोल्ट या उससे ज़्यादा वोल्टेज पैदा किया जा सकता है. AC वोल्टेज को ट्रांस्फर्मर के जरीए बढ़ाया या घटाया जा सकता है. AC में अधिक वोल्टेज पर ट्रांस्मिशन वित्रन करने से बिजली सस्ती परती है. क्योंकि ऐसे में लाइनों के लिए समान कम लगता है. जैसे कि पतली ताड़ें, थोड़े कंबे, थोड़े मजदूर, वर के मोटरों में से AC की मोटरें सस्ती हलकी कम जगा घिनने वाली और कम देख भाल करने की जरूरत परती है. AC को जब और जहां चाहें, DC में आसानी से बदला जा सकता है, जबकि DC को AC में बदलना मुश्किल है. इससे पिछली वीडियो में हमने DC की व्याख्या करके आपनों को बताया था. I hope के वीडियो आपको समझ में आई होगी. वीडियो कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजेगा. प्रोटू नॉलिज को सब्सक्राइब कर लिजेगा और साथ में लगे बैल आइकन को प्रेस कर दीजेगा. ताकि इसी तरह की इंफर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहे हैं. पोरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया.